आजकल के रहन सहन और खान पान के चलते एक बहुत ही खास रोग विकराल रूप लेता जा रहा है और उस रोग का, उस समस्या का नाम है बवासीर, पाइल्स, जिसे आयुर्वेद में अर्श के नाम से जाना जाता है। यह रोग आमतौर पर ऐसे लोगों में ज्यादा होता है जिनका पाचन तंत्र कमजोर हो, बहुत अधिक नशा आदि का वो प्रयोग करते हों। इसके अलावा सारे दिन बैठे रहने वाले, आलस्य के वशीभूत होकर व्यायाम आदि का त्याग करने वाले और किसी भी कारण के चलते अधारणीय वेग अर्थात मल मूत्र आदि को रोकने वाले लोगों में यह रोग अधिक पाया जाता है। इस रोग में मल द्वार के आसपास की नसों में सोजन उत्पन्न हो जाती है, नसें फूल जाती है और वो सख्त होकर मस्सों का रूप ले लेती है, जिनमें कई बार रक्त भी बहना प्रारंभ हो जाता है। तो ऐसी अवस्था को खूनी बवासीर के नाम से जाना जाता है। वहीं जिस बवासीर में रक्त नहीं बहता उसे बादी बवासीर कहा जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस समस्या के ऊपर, इस रोग के ऊपर विस्तार से जानकारी देने वाला हूं। साथ ही साथ आपको कुछ घरेलू नुस्खों के साथ साथ बाजार में मिलने वाली एक बहुत ही प्रभावशाली औषधि के बारे में बताऊंगा, जिसका प्रयोग बवासीर अर्थात अर्श की अवस्था में बहुत ही लाभदायक रहता है। तो बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले इस रोग, इस समस्या के पीछे मौजूद प्रमुख कारणों के विषय में जान लेते हैं, तत्पश्चात अन्य विषयों पर आगे बढ़ेंगे। कब्ज इस समस्या का सबसे प्रमुख कारण है। आमतौर पर 10 में से 9 लोगों को कब्ज के चलते ही बवासीर जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। कब्ज के चलते जब मल त्याग हेतु अतिरिक्त बल लगाना पड़ता है तो ऐसी अवस्था में बवासीर होने की संभावना सामान्य अवस्था की अपेक्षा कई गुना तक बढ़ जाती है। इसके अलावा बार-बार दस्त लगना, ऐसी अवस्था में भी यह स्थिति उत्पन्न हो सकती है, परंतु अधिक संभावनाएं कब्ज की स्थिति में ही रहती हैं। वहीं आजकल के रहन-सहन और खान-पान के चलते भी यह रोग विकराल रूप लेता जा रहा है। मिर्च मसालेदार बिना पोषण युक्त आहार का असमय प्रयोग पाचन तंत्र की निर्बलता को उत्पन्न कर बवासीर की समस्या में कारण बनता है। इसके अलावा बहुत अधिक नशीले पदार्थों का प्रयोग करना, किसी भी प्रकार का व्यायाम या फिर शारीरिक श्रम का त्याग कर देना, अर्थात लगातार बैठे रहना, और कई बार यह स्थिति अन्य रोगों के चलते भी उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों, बवासीर सुनने में जितना सामान्य रोग लगता है उतना असल में यह है नहीं, बल्कि इसके दुष्प्रभाव बहुत अधिक परेशान करने वाले होते हैं। न केवल रोगी को अत्यंत दर्द का सामना करना पड़ता है, बल्कि उसका चलना फिरना उठना बैठना, यहाँ तक कि लेटना भी दूभर हो जाता है। गुदा के चारों तरफ लालिमा, दर्द, जलन, खुजली बनी रहती है। इसके अलावा शरीर के अन्य अंगों में भी दुर्बलता उत्पन्न होने लग जाती है। बुखार की सी स्थिति रोगी की उत्पन्न होने लग जाती है। भूख लगना कम हो जाता है, हाथ पैर दुखने प्रारंभ हो जाते हैं, दिन प्रतिदिन रोगी कमजोर होता चला जाता है। और अगर खूनी बवासीर हो तो ऐसे में रोगी के अंदर खून की कमी की भी उत्पत्ति हो सकती है। तो ऐसी अवस्था में किसी भी औषध आदि का प्रयोग करने का विचार करने से भी पूर्व आपको चाहिए कि इन कारणों से दूरी बनाई जाए, ताकि रोग से सदा सदा के लिए आपको छुटकारा प्राप्त हो पाए, अर्थात कब्ज की अवस्था बिल्कुल भी ना बनी रहे। ऐसा भोजन, ऐसा कार्य आपको नहीं करना जिसके चलते मल त्याग करते समय आपको बल लगाना पड़े। नित्य व्यायाम करें, बहुत अधिक देर तक एक जगह ना बैठे रहे। ऐसी अवस्था में थोड़े-थोड़े समय पश्चात उठकर घूमना फिरना अवश्य चाहिए। नशीले पदार्थों का त्याग करना आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके अलावा बाहर का भोजन भी आपको त्याग देना होगा। घर पर बना हुआ सुरुचिपूर्ण हल्का भोजन ग्रहण करें, जिससे पाचन तंत्र के ऊपर किसी भी प्रकार का अतिरिक्त दबाव ना पड़े। वहीं मलमूत्र आदि अन्य अधारणीय वेगों को रोकने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। चलिए अब जान लेते हैं कुछ आसान घरेलू नुस्खों के बारे में। तत्पश्चात बाजार में मिलने वाली एक बहुत ही प्रभावशाली आयुर्वेदिक औषधि के विषय में भी आपको मैं जानकारी दूंगा। सबसे आसान घरेलू उपाय है जिमीकंद, अर्थात सूरन की सब्जी बनाकर अधिक से अधिक प्रयोग करना। मात्र यह घरेलू उपाय पुरानी से पुरानी बवासीर की समस्या को भी दूर करने के लिए पर्याप्त है। जी हाँ, बहुत ही प्रभावशाली प्रयोग है। इसके अलावा त्रिफला या फिर हरड़, अकेले हरड़ का भी नित्य प्रयोग बवासीर की समस्या में बहुत अधिक लाभदायक रहता है। और अगर आप चाहें तो हरड़ में थोड़ा सा इसबगोल की भूसी मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आम, नीम और पीपल के पत्तों का लेप बनाकर मस्सों के ऊपर लगाने से भी मस्से सूख कर गिर जाते हैं। वहीं रोजाना अपामार्ग के पत्तों का रस पाँच से छह ग्राम की मात्रा में प्रयोग करने पर भी बवासीर की समस्या में बहुत ही उत्तम लाभ की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों ये थे कुछ घरेलू नुस्खे। अब जान लेते हैं बाजार में मिलने वाली एक बहुत ही प्रभावशाली औषधि के बारे में जिसका प्रयोग बवासीर की अवस्था में किया जाता है। तो दोस्तों औषधि का नाम है पाइल श्योर कैप्सूल और ऑयल। इस औषधि के घटक हैं हरड़, काली मिर्च, जीरा, पीपली, पीपली मूल, यवक्षार, आंवला, चव्य चित्रक, सोठ, शुद्ध भिलावा, सूरण, बहेड़ा और शुद्ध गुगलू। यह सभी घटक बवासीर रोग में प्रमाणिक रूप से सदियों से प्रयोग होते चले आ रहे हैं। बवासीर की अवस्था में होने वाले विभिन्न उपद्रव जैसे खून का गिरना, जलन, दर्द या फिर सोजन का लगातार बने रहना, खुजली का अधिक होना, ऐसी अवस्थाओं में, ऐसी समस्याओं में इस औषधि के प्रयोग से लाभ की प्राप्ति की जा सकती है। जहां तक बात है इस औषधि की प्रयोग विधि की, तो नई बवासीर की समस्या में दो दो कैप्सूल सुबह शाम भोजन के पश्चात एक से दो सप्ताह तक आपको प्रयोग करने चाहिए। वहीं पाइल्सश्योर ऑयल का गुदा द्वार पर लगाकर प्रयोग करना चाहिए। वहीं पुरानी बवासीर की अवस्था में यह प्रयोग विधि दो से तीन महीने तक लगातार की जानी चाहिए। हालांकि लाभ आपको दस से पंद्रह दिन में मिलना प्रारंभ हो जाएगा, परंतु ध्यान रखें इस औषधि का प्रयोग करते समय या फिर इस रोग से पीड़ित रोगी को ही मिर्च मसालेदार बाहर का बना हुआ भोजन नहीं करना चाहिए, जिससे पाचन तंत्र पर किसी भी प्रकार का अतिरिक्त दबाव पड़े। विशेष तौर पर मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें, उन्हें त्याग दे। साधारण घर पर बना हुआ पौष्टिक और जल्दी हजम होने वाला फाइबर युक्त आहार ग्रहण करें और ध्यान रखें कब्ज की समस्या आपको परेशान ना करे। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूं, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।